हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। चलिए आज हम जो है कक्षा 11 के विद्यार्थियों के लिए नागरिक शास्त्र का पेपर लेकर आए हैं, जो विद्यालय के पेपर बच्चों वायरल पेपर है। ardhvaarshik Pariksha 2024-25 का ये जो है पेपर है। और बच्चों NCERT रहेगा, सभी बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और यूपी बोर्ड के लिए भी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग पेपर को हल करते हैं। देखो बच्चों, यहाँ नाम लिखना है, यहाँ अनुक्रमांक लिखना है। पूर्णांक जो रहेगा 100 अंकों का रहेगा। समय जो है आपको 3 घंटे 15 मिनट के मिलेंगे। निर्देश क्या है? प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित है। नोट, सभी प्रश्न बच्चों अनिवार्य है, इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न है। उसके बाद में अतिलघुत्तरीय प्रश्न, बहुविकल्पीय प्रश्न जानते हो आप लोग, एक एक नंबर का होता है। उसके बाद अतिलघुत्तरीय प्रश्न है, लघुत्तरीय है। उसके बाद में जो है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको मिलेंगे। दीर्घ उत्तरीय 3 शब्दों में लिखना है। उसके बाद में लघुत्तरीय प्रश्न है, 100 से 150 शब्दों में लिखना है। दीर्घ लघुत्तरीय प्रश्न है, ठीक है भैया। और जो लघुत्तरीय प्रश्न होता है उसको 50 शब्दों में लिखना है, और जो अतिलघुत्तरीय है 25 शब्दों में लिखना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे जो एक एक नंबर का है। पहला बहुविकल्पी प्रश्न आपके सामने है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों। ऐसे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, नौकरियों में भी पूछे जाते हैं, तो यार इसको जो है आप ध्यान दीजिए। मौलिक अधिकारों की स्थगित करने का अधिकार है किसे है? तो बच्चों यहाँ सही जवाब ये हो जाएगा, मौलिक अधिकारों को स्थगित करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। भारत की राष्ट्रीय विधायिका का नाम क्या है? भारतीय राष्ट्रीय, भारत की राष्ट्रीय विधायिका का नाम जो है संसद है। संसद बच्चों, संसद यहाँ जो है नियम कानून बनता है हमारे देश का, यानी भारत का। संसद भवन कहाँ है? नई दिल्ली में स्थित है। यहाँ से जो है पूरे देश के लिए कानून बनाया जाता है। तो भारतीय राष्ट्रीय विधायिका का नाम क्या है? संसद है। भारतीय संविधान निर्माण किसने किया था? किसने किया? तो भारतीय संविधान निर्माण दोस्तों संविधान सभा ने किया था। और भारतीय संविधान जो जनक अगर पूछा जाए तो doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar भारतीय संविधान के जो है जनक थे और प्रारूप समिति के जो है अध्यक्ष थे। और पंडित जवाहरलाल नेहरू बच्चों आप लोग जानते हो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। <clears throat> भारत में गणराज्य की स्थापना कब हुई थी? तो भारत में गणराज्य की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। इसी दिन हमारे 26 जनवरी मनाया जाता है गणतंत्र दिवस। भारतीय संविधान पूर्ण रूप से जो है लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। भारत में गणराज्य की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा के सदस्यों को जो है कितने वर्ष के लिए निर्वाचित किया जाता है? राज्यसभा के सदस्यों को कितने वर्ष के लिए बच्चों निर्वाचित किया जाता है? तो ये जो है 6 वर्षों के लिए निर्वाचित किया जाता है। दो दो वर्ष बाद जो है ए, ए, रिटायर होते रहते हैं <clears throat> सदस्य इसके। राज्यसभा सदस्यों को कितने वर्षों के लिए निर्वाचित किया जाता है? छः वर्षों के लिए। हर मनुष्य की गरिमा होती है, यह किसका कथन है, यह स्टेटमेंट किसका है? तो इमैनुअल कांट का है। सही जवाब दोस्तों जो है सी हो जाएगा, हो जाएगा। हर मनुष्य की गरिमा होती है, यह किसका कथन है? इमैनुअल कांट का कथन है। आदर्श नागरिक के मार्ग में प्रमुख बाधा क्या है? औद्योगिकरण, शहरीकरण, निर्धनता, साक्षरता। तो सही जवाब बच्चों यहाँ जो है गा हो जाएगा, साक्षरता हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में न्याय का संबंध किससे था? धर्म से, ध्यान से, राज्य से, राजा से। प्राचीन काल में जो न्याय का संबंध बच्चों था राजा से था, क्योंकि राजा ही सर्वे सर्वा होता था, राजा ही न्याय करता था। आप हिस्ट्री पढ़ेंगे उसमें देखे होंगे आप, राजा तमाम न्याय करता दिखाई पड़ेगा। तो प्राचीन काल में न्याय का संबंध जो है किससे था? ये जो है राजा से संबंधित था। आदर्श नागरिक का जो है गुण नहीं है, कौन आदर्श नागरिक का गुण नहीं है? तो बच्चों इसमें यहाँ सही जवाब जो है गा हो जाएगा, उग्र राष्ट्रीयता ये नहीं है। समाज में किस प्रकार की असमानता सबसे ज़्यादा खतरनाक है? समाज में किस प्रकार की असमानता सबसे ज़्यादा खतरनाक है? तो यहाँ बच्चों सही जवाब डी नहीं जाएगा, धार्मिक समानता, असमानता। चलिए हम लोग अतिलघुत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे जो दो दो अंकों का रहेगा। प्रश्नोत्तर नंबर ग्यारह देखेंगे। उच्च न्यायालय जिसको हाई कोर्ट के नाम से जानते हैं, उच्च न्यायालय के दो अधिकार बताइए। तो उच्च न्यायालय के दो अधिकार निम्नलिखित हैं, आइए इसका उत्तर हम लोग देखते हैं। उच्च न्यायालय के दो अधिकार बताइए। तो उच्च न्यायालय के दो अधिकार निम्नलिखित हैं। देखो बच्चों इसका उत्तर हम लोग देखेंगे। देखो पहला है मूल अधिकारों का संरक्षण। देखो मूल अधिकारों का संरक्षण जो है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों करते हैं, तो मूल अधिकारों का संरक्षण हो गया। दूसरा हो गया विवाह, तलाक, वसीयत, न्यायालय की अवमानना और कंपनी कानून संबंधित मामलों में अधिकार क्षेत्र जो है लागू करता है हाई कोर्ट। और भी कार्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, नीति निर्देशक, नीति, नीति निर्देशन तत्व क्या का क्या अर्थ है? क्वेश्चन नंबर बारह है कि नीति निर्देशन तत्व का जो है क्या अर्थ है। आइए इसका उत्तर हम लोग देखेंगे। नीति तत्व जो दोस्तों आयरलैंड के संविधान से जो है ग्रहण किया गया है। देखो नीति निर्देशन तत्व प्रश्न उत्तर नंबर बारह का उत्तर देखेंगे क्या है कि नीति निर्देशन तत्व का क्या अर्थ है। नीति निर्देशन तत्व का क्या अर्थ है? तो राज्य के वे तत्व जो कल, जन कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए दिशा निर्देश देते हैं उसे जो है क्या कहते हैं? नीति निर्देशन तत्व कहते हैं। राज्य के वे तत्व जो जन कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए दिशा निर्देश देते हैं उसे नीति निर्देशन तत्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कार्यपालिका से आप क्या समझते हैं? प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर हम लोग देखेंगे कि कार्यपालिका से आप दोस्तों क्या समझते हैं। आइए इसका उत्तर हम लोग देखेंगे।
कार्यपालिका से क्या समझते हैं आप? देखो प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर देखेंगे। देखो कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो विधायिका द्वारा स्वीकृत नीतियों और कानूनों को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। कार्यपालिका सीधी सी बात है बच्चों, कार्य करती है, जो विधायिका कानून बनाती है उस कानून को जो है लागू करती है, यानी कार्य करती है उसी के माध्यम से। तो कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो विधायिका द्वारा स्वीकृत नीतियों और कानूनों के को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर चौदह है कि भारतीय संसद के सदनों के नाम लिखिए। तो भारतीय संसद के दो सदन हैं, एक है लोकसभा बच्चों जिसको निम्न सदन कहते हैं, दूसरा है जो है राज्यसभा जिसे जो है उच्च उच्च सदन के नाम से जो है जाना जाता है। तो भारतीय संसद के सदनों का नाम क्या है? लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं, राज्यसभा को जो है उच्च सदन कहते हैं। प्रश्न उत्तर नंबर पंद्रह है, राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्ष को होता है? तो बच्चों राज्यसभा का कार्यकाल जो है छः वर्षों का होता है। कितने वर्षों का? छः वर्षों का। और लोकसभा कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्षों का। तो इसको भी जानिए, राज्यसभा कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो जो है छः वर्ष का होता है। इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद जो है रिटायर होते रहते हैं। नागरिक समानता का क्या अर्थ है दोस्तों? बहुत सीधी सी बात है, नागरिक समानता। आइए इसका उत्तर हम लोग देखेंगे। प्रश्नोत्तर नंबर सोलह का उत्तर, नागरिक समानता क्या है? देखो बहुत कठिन है। नागरिक समानता यानी सभी नागरिक एक समान, एक समान दृष्टि से देखना, नागरिक समानता यानी सभी नागरिक समान होना सभी नागरिकों का। राष्ट्रीय समानता क्या है दोस्तों? आइए इसके उत्तर में देखेंगे। राष्ट्रीय समानता, राष्ट्रीय समानता का क्या अर्थ है? देखो सभी लोगों के साथ बिना किसी भेदभाव के समान रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए, इसी को राष्ट्रीय समानता कहते हैं। सभी लोगों के साथ बिना किसी भेदभाव के समान रूप से व्यवहार किया जाना ही राष्ट्रीय समानता कहलाता है। प्रश्न नंबर अठारह है, नागरिक के दो राजनीतिक अधिकार बताइए। नागरिक के दो राजनीतिक अधिकार बताइए। आइए इसका उत्तर में देखते हैं। नागरिक के दो राजनीतिक अधिकार, पहला है बच्चों वोट देने का अधिकार, पहला है वोट देने का अधिकार, दूसरा है राजनीतिक संगठन बनाने का अधिकार, दूसरा है राजनीतिक संगठन बनाने का अधिकार। प्रश्न उत्तर नंबर उन्नीस है, कर्तव्य के जो है दो भेद लिखिए, कर्तव्य के दो भेद लिखिए। तो आइए इसका उत्तर हम लोग देखते हैं। कर्तव्य के दो भेद, पहला है नैतिक कर्तव्य, कर्तव्य के दो भेद निम्नलिखित हैं। नंबर पहला नैतिक कर्तव्य, दूसरा है जो है कानूनी कर्तव्य। ठीक है भैया। अगला क्वेश्चन है, नागरिक और मतदाता में कोई एक अंतर लिखिए बच्चों। तो नागरिक अलग होते हैं, मतदाता जो मतदान करते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखेंगे, लघुत्तरीय प्रश्न है जो बहुत देखो कठिन नहीं है, आप अपने मन से कर लेंगे एक बार। लघुत्तरीय प्रश्न जो है पाँच आप पाँच अंकों को मिलेगा। दीर्घ लघुत्तरीय प्रश्न बच्चों छः अंकों का रहेगा। उसके बाद में है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो रहेगा आठ अंकों का रहेगा, जहां अथवा रहे दो में से जो है आपको एक करना है। देखो हम प्रश्नोत्तर नंबर इक्कीस देखेंगे, प्रश्न प्रश्नोत्तर काल का क्या महत्व है स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों ये जो है संसद में प्रश्न पूछे जाते हैं। जो देखो प्रश्नकाल का उद्देश्य होता है विभिन्न मुद्दों पर सरकार से जानकारी प्राप्त करना है। दूसरा उद्देश्य बच्चों होता है संसदों को सरकार के कार्यों का को जो है जांच करने का अवसर प्रदान करता है। प्रश्नोत्तर काल जो समय होता है दोपहर की ग्यारह बजे से बारह बजे होता है, ये संसद में चलता है। ठीक है भैया, यानी प्रश्न पूछा जाता है, विभिन्न मुद्दों पर सरकार से जो है प्रश्न पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, संघात्मक शासन में सर्वोच्च न्यायालय का क्या महत्व है? तो संघात्मक शासन बच्चों जो है, संघात्मक शासन में संविधान क्या होता है? सर्वोच्च होता है। कौन सर्वोच्च होता है? भारतीय संविधान जो है सर्वोच्च होता है। संघात्मक शासन में संविधान सर्वोच्च होता है और सभी सरकारें संविधान के अधीन होती हैं, चाहे राज्य सरकार हो या बच्चों केंद्र सरकार हो, सभी सरकारें जो है संविधान के अधीन होती हैं। ठीक है, सभी अधीन होती हैं। सर्वोच्च न्यायालय संविधान की संघीय संरचना है और बच्चों जो न्यायालय है ये जो है संरक्षण के लिए उत्तरदायी है। न्यायालय संघीय व्यवस्था को के संरक्षण के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, यानी निर्णय सर्वोच्च न्यायालय क्या है, संरक्षण करता है। भारत में संविधान निर्माण कैसे हुआ? भारत में संविधान निर्माण जो है संविधान सभा ने किया। और बच्चों हम लोग जानते हैं ये दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। भारतीय संविधान निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन जो है समय लगा था और तिरसठ लाख उस समय जो है खर्चा हुए थे। <clears throat> समानुपातिक न्याय का क्या अर्थ है, स्पष्ट कीजिए। कानून की जो है समग्र समानता का क्या तात्पर्य है? आर्थिक अधिकार से क्या तात्पर्य है? उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ लघु उत्तरीय प्रश्न है, जनहित याचिका क्या अर्थ है, स्पष्ट कीजिए। भारत की संसदीय प्रणाली में लोकसभा के अध्यक्ष का क्या महत्व है? तो बच्चों लोकसभा जो अध्यक्ष होता है वो कार्रवाई भाग लेता है, यानी सभी जो है जो कार्रवाइयाँ होती हैं लोकसभा में वो सब अध्यक्ष करता है। <clears throat> और भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय के लिए क्या प्रावधान किए गए हैं, समानता क्या अर्थ है, एक बार आप पढ़ लेंगे इसको जो है आ जाएगा, या कितने प्रकार की होती है। भारतीय संसद के अधिकार एवं कार्य की विवेचना कीजिए। तो भारतीय संसद आप लोग जानते हो हमारे देश का सबसे बड़ा कानून बनाने वाली सबसे बड़ी संस्था है संसद, या जो है नई दिल्ली में स्थित है। इसके बनाए हुए कानून पूरे देश में जो है दोस्तों लागू होते हैं, यानी पूरे देश के लिए जहाँ कानून बनता है उस, उसका नाम क्या है, संसद भवन। ये नई दिल्ली में स्थित है। यानी हमारे भारतीय संविधान में कानून बनाने वाली सबसे बड़ी संस्था कौन सी, संसद है। ये कहाँ है, दिल्ली में स्थित है। तो बच्चों इसका काम है पूरे देश के लिए जो है नियम कानून बनाना।
देखो अथवा दिया है मौलिक अधिकारों की संरक्षा के रूप में सर्वोच्च न्यायालय की भूमिका की विवेचना कीजिए। तो ये भी बच्चों देखो मौलिक अधिकार जो मनुष्य के मौलिक अधिकार दिए गए हैं उसका जो है सर्वोच्च न्यायालय क्या करता है, रक्षा करता है। हाई कोर्ट भी सर्वोच्च न्यायालय भी, दोनों भी मौलिक अधिकारों का कहीं भी जो है दोस्तों जो है हनन होता है तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत और सर्वोच्च न्यायालय जो है अधिकारों का जो हनन होता है उसका रक्षा करता है और हाई कोर्ट दो अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत। तो मौलिक अधिकारों संरक्षा के रूप में सर्वोच्च न्यायालय की भूमिका की विवेचना कीजिए, आप इसको लिख सकते हैं। अधिकारों और कर्तव्यों से संबंधित विवेचना कीजिए अथवा जो है स्वतंत्रता तथा समानता की रक्षा के उपायों की विवेचना कीजिए। ठीक है बच्चों।